दोस्तों, आज हम लेके आए हैं Realme और Micromax की ओर से आने वाले दो बेहतरीन स्मार्टफोन जो कि आपको अराउंड 11,000 टू 13,000 के आसपास मिल जाते हैं। दोनों ही Gaming smart phone हैं। तो पहला स्मार्टफोन हमारे पास Realme की ओर से Realme 6 और दूसरा स्मार्टफोन हमारे इंडिया का स्मार्टफोन ब्रांड Micromax की ओर से micromax in note 1। दोनों मोबाइल की अनबॉक्सिंग करेंगे एक साथ, नजर डालेंगे बेसिक फीचर्स, लुक, डिजाइन पर, बात करेंगे दोनों मोबाइल के प्राइस की और देखेंगे कौन सा मोबाइल है आपके लिए सबसे बेस्ट। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो पहली बार और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबा दीजिए। बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए। वीडियो को कर दीजिए लाइक। ऐसी वीडियो मैं आपके लिए यहाँ पर लाता रहता हूं। तो विदाउट एनी टाइम वेस्ट जल्दी से करते हैं दोनों मोबाइल की अनबॉक्सिंग स्टार्ट। दोनों स्मार्टफोन बॉक्स में कुछ इस तरह से पैक होकर आते हैं और मोबाइल का डिजाइन आपको बॉक्स में नहीं दिखाते हैं। बैक साइड में थोड़े बहुत हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं जिन्हें मैं वीडियो में आगे बताता रहूंगा। तो जल्दी से कर लेते हैं दोनों मोबाइल के बॉक्स को ओपन। तो शुरुआत करते हैं Realme 6 से। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स दिया गया है जिससे हम ओपन करें तो सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual के साथ टीपीयू केस आपको मिल जाता है मोबाइल की सेफ्टी के लिए। फ्लेक्सिबल है, ट्रांसपेरेंट है, काफी अच्छी क्वालिटी का आपको केस इसमें दिया गया है। इसके बाद आता है स्मार्टफोन, फिलहाल के लिए इसे रख लेते हैं साइड में। अंदर आपको एक चार्जर अडेप्टर और यूएसबी केबल दी गई है। वहीं नजर डालें micromax in note 1 में सबसे ऊपर रखा मिलता है हमें स्मार्टफोन, फिलहाल इसे भी रख लेते हैं साइड में। इसके बाद एक मिनी बॉक्स जिसमें बिल्कुल सेम सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual, लेकिन आपको कवर नहीं दिया गया है। हालांकि माइक्रोमैक्स ने कहा है आने वाली यूनिट में आपको कवर जरूर देंगे। बाकी ये है दोनों मोबाइल के साथ मिलने वाले चार्जर अडेप्टर। काफी बड़ा डिफरेंट है दोनों मोबाइल के चार्जर अडेप्टर में। साइज देखिए तो ये है फ्लैश चार्जर और ये है फास्ट चार्जर। तो यहां पर आपको micromax in note 1 देता है 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर जिसकी आउटपुट रेटिंग आपको मिलती है 5 वोल्ट 3 एम्पियर, 9 वोल्ट 2 एम्पियर और 12 वोल्ट 1.5 एम्पियर की। वहीं पर बात करें Realme 6 की तो इसमें आपको 30 वोल्ट का फ्लैश चार्जर दिया गया है जो कि आपके मोबाइल को 15 मिनट में 40% तक चार्ज कर लेगा। इसकी आउटपुट रेटिंग देखें तो इसमें आपको आउटपुट रेटिंग मिलती है 5 वोल्ट 2 एम्पियर और 5 वोल्ट 6 एम्पियर की मैक्सिमम। मेड इन चाइना यहां पर लिखा गया है, जबकि हमारे इंडिया का स्मार्टफोन ब्रांड में मेड इन इंडिया लिखा गया है। और दोनों स्मार्टफोन में आपको टाइप सी यूएसबी केबल मिल जाती है। और यह है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। डिस्प्ले साइज में यहाँ पर माइक्रोमैक्स थोड़ा सा बड़ा लग रहा है। बाकी दोनों मोबाइल की ब्राइटनेस को हमने फुल किया हुआ है तो स्क्रीन आपको काफी कलरफुल माइक्रोमैक्स में मिल जाती है। बाकी आइकन दोनों मोबाइल के कुछ इस टाइप के आपको देखने को मिलेंगे। और यहां पर देखिए पंच होल डिस्प्ले आपको दोनों स्मार्टफोन में मिलती है। Realme 6 में आपको पंच होल लेफ्ट साइड में दिया गया है और micromax in note 1 में आपको सेंटर में पंच होल मिलता है। बाकी दोनों स्मार्टफोन में स्क्रॉल अप करने पर सारी की सारी ऐप्स आपको देखने को मिल जाएगी। माइक्रोमैक्स में आपको प्योर एंड्रॉइड मिलता है, कोई भी फालतू के ब्लोटवेयर ऐप आपको देखने को नहीं मिलेंगे। सारे के सारे यूजफुल ऐप आपको दिए गए हैं। स्टॉक एंड्रॉइड आपको इसमें मिलता है।
जबकि Realme 6 में भी काफी कोशिश की गई है कि ब्लोटवेयर ऐप को कम रखा जाए, हालांकि फिर भी एक दो ऐप यहां पर आ गई हैं। चलिए अनइंस्टॉल करके देख लेते हैं। तो जैसे कि ये ऐप है, इसे हम यहां से, जी हाँ, आप अनवांटेड ऐप को अपने फोन से हटा सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले की बात करें तो Realme 6 आपको देता है 6.5 इंच की full HD plus IPS LCD और Micromax in Note 1 आपको देता है 6.67 इंच की full HD plus IPS LCD, यानी कि दोनों स्मार्टफोन में आपको फुल HD plus display मिलती है। एस्पेक्ट रेशो 20:9 का दोनों स्मार्टफोन में और स्क्रीन रेजुलेशन आपको मिलता है 1080 इंटू 2400 पिक्सल का दोनों स्मार्टफोन में। पिक्सल डेंसिटी Realme 6 में 405 ppi की और माइक्रोमैक्स में 395 ppi की दी गई है। वहीं स्क्रीन रिफ्रेश रेट की बात करें तो 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको Realme 6 में मिलता है और 60 हर्ट्ज का मिलता है Micromax in Note 1 में। और Realme 6 में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन में आपको बिल्कुल सेम थिकनेस मिलती है 8.9 mm की और वेट की बात की जाए तो 4300 mAh की बैटरी आपको Realme 6 में मिलती है और इसका वेट है 191 ग्राम और माइक्रोमैक्स में आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है और इसका वेट है 196 ग्राम। दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल पे नजर डालें तो काफी ग्लोसी ग्लास फिनिश आपको दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल में देखने को मिलती है। हालांकि दोनों ही मोबाइल में आपको प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी दी गई है कर्वी बैक पैनल के साथ। तो यहां पर हम Realme 6 में देखें तो लाइट रिफ्लेक्शन काफी कमाल का आपको देखने को मिल जाता है। वहीं पर माइक्रोमैक्स में आपको काफी अच्छे डिजाइन, आपको ग्लास डिजाइन देखने को मिलते हैं बैक साइड में। ये देखिए लाइट रिफ्लेक्शन काफी कमाल का है और काफी अच्छा लगता है। दोनों मोबाइल के कैमरा सेटअप पर नजर डालें तो दोनों ही मोबाइल में आपको quad camera सेटअप दिया गया है, जिसमें आपको Realme 6 देता है 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, बाकी 2 प्लस 2 मेगापिक्सल के other sensor camera with LED flash light. और माइक्रोमैक्स आपको देता है 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 5 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, बाकी 2 प्लस 2 मेगापिक्सल के other sensor camera with LED flash light. दोनों स्मार्टफोन के पंच होल के अंदर आपको दिया गया है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। चलिए बात करते हैं दोनों मोबाइल के प्रोसेसर की। तो Realme 6 में आपको मिलता है 2.5 गीगाहर्ट्ज का octa core processor, chipset MediaTek Helio G90T का आपको इसमें दिया गया है। वहीं पर माइक्रोमैक्स भी पीछे नहीं है, माइक्रोमैक्स भी आपको देता है 2 गीगाहर्ट्ज का octa core processor, chipset MediaTek Helio G85 का। दोनों ही गेमिंग प्रोसेसर हैं, आप हैवी से हैवी गेम भी इजीली प्ले कर सकते हैं दोनों स्मार्टफोन में। यहां पर बैटरी के मामले में Realme 6 पीछे हो जाता है Micromax in Note 1 से। दोनों स्मार्टफोन के राइट साइड पर नजर डालें तो Realme 6 में आपको power on key plus side mounted fingerprint sensor भी यहां पर दिया गया है, यानी कि यही पावर ऑन की भी है और यहीं पर आप फिंगरप्रिंट सेंसर भी सेट कर सकते हैं। माइक्रोमैक्स में आपको power on key plus volume rockers एक साथ मिल जाते हैं। ऊपर की साइड देखें तो माइक्रोमैक्स इन नोट 1 आपको सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए भी दे रहा है। लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे मिलती है दोनों स्मार्टफोन में।
जहां आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ यूज कर सकते हैं। वॉल्यूम रॉकर्स Realme 6 में आपको लेफ्ट साइड में मिलते हैं और micromax in note 1 आपको एक एक्स्ट्रा की देता है जो कि गूगल असिस्टेंट का वर्क करती है। दोनों मोबाइल के बॉटम का सेटअप देखें तो बिल्कुल एक जैसा सेटअप आपको दोनों स्मार्टफोन के बॉटम में देखने को मिलेगा। दोनों ही मोबाइल में आपको 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल सब कुछ बॉटम में एक साथ मिल जाते हैं। एक छोटी सी नजर दोनों मोबाइल के रियर कैमरा पे डाले तो यहां पर माइक्रोमैक्स पूरी की पूरी टक्कर दे रहा है Realme 6 के कैमरा को। यहां पर देखिए आप, काफी कलरफुल कैमरा आपको दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिल जाता है। और यहां पर हम जूम करके देख लेते हैं तो Realme 6 से आप पूरा का पूरा 10x तक जूम कर सकते हैं, जबकि माइक्रोमैक्स से आप ओनली 4x तक ही जूम कर सकते हैं। लेकिन जूम करने के बाद भी आपको दोनों स्मार्टफोन में काफी अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाती है। तो कैमरा के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन में आपको काफी अच्छे कैमरा मिल जाते हैं। और फ्रंट कैमरा ऑन करके देखें तो दोनों मोबाइल में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, लेकिन सेल्फी कैमरा के मामले में मुझे यहां पर Realme 6 का कैमरा थोड़ा सा बेटर लगा। हालांकि माइक्रोमैक्स का कैमरा भी काफी कमाल का है, लेकिन दोनों का कंपैरिजन करके देखें तो यहां पर थोड़ा सा Realme 6 का कैमरा आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। बाकी दोनों स्मार्टफोन में आपको पोर्ट्रेट का ऑप्शन भी मिल जाता है सेल्फी कैमरा के साथ। बाकी आप फिल्टर भी यूज कर सकते हैं दोनों स्मार्टफोन में। और अब आप दोनों स्मार्टफोन का प्राइस जानना चाह रहे होंगे तो यह है Realme 6 six G B sixty four G B variant, ये आपको तेरह हजार रुपए की कीमत में मिलता है। हालांकि इसका दूसरा वेरिएंट जो कि four G B sixty four G B variant है वो आपको ग्यारह हजार रुपए की कीमत में ही मिलेगा। वहीं पर बात करें माइक्रोमैक्स इन नोट 1 की तो ये है four G B sixty four G B variant, ये आपको ग्यारह हजार रुपए की कीमत में मिलता है। इसका दूसरा वेरिएंट है four G B one twenty eight G B variant जो आपको तेरह हजार रुपए की कीमत में मिलता है। तो दोनों ही मोबाइल एक दूसरे को काफी अच्छी टक्कर दे देते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन प्राइस के हिसाब से काफी कमाल के स्मार्टफोन है, Gaming smart phone है, कैमरा स्मार्टफोन है, काफी अच्छे कैमरा आपको दोनों स्मार्टफोन में मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स अब आप कमेंट बॉक्स में बताइए दोनों मोबाइल में से आपको कौन सा मोबाइल अच्छा लग रहा है, कौन सा मोबाइल आप परचेज करना चाहोगे। और अगर आप दोनों में से कोई सा भी स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं तो मोबाइल के बारे में कोई भी अच्छाइयां बुराइयां आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जिससे हमारे अन्य व्यूअर्स को भी कुछ ना कुछ मदद मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।